नमस्कार, INBCN NEWS के DIN VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। 1980 के दशक का सबसे आक्रामक ओपनर नाम कृष्णमाचारी श्रीकांत, कई लोग चिका कहकर भी बुलाते हैं। 1983 की क्रिकेट वर्ल्ड कप विजेता टीम का हिस्सा रहे तमिलनाडु के इस बल्लेबाज ने वनडे और टेस्ट क्रिकेट के बाद सिलेक्शन कमेटी में भी अहम भूमिका निभाई। आज ही के दिन उन्नीस सौ उनसठ में उनका जन्म हुआ था। 21 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को तमिलनाडु में जन्मे श्रीकांत ने उन्नीस सौ तिरासी के वर्ल्ड कप फाइनल में खेलते हुए 38 रन की पारी खेली थी। दोनों टीमों में श्रीकांत टॉप स्कोरर थे। इंडिया ने उस मैच में एक सौ तिरासी रन बनाए थे और मैच 43 रन से जीता था। भारत ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। कपिल देव, मोहिंदर अमरनाथ और बलविंदर सिंह संधू की गेंदबाजी के चलते इंडिया अपने एक सौ तिरासी रन के स्कोर को डिफेंड कर पाया था। मगर इस बीच श्रीकांत ने 38 रनों के महत्वपूर्ण योगदान की उतनी चर्चा नहीं हो पाई थी। अपने क्रिकेट करियर में श्रीकांत ने 43 टेस्ट और 146 वनडे मैच खेले। टेस्ट में 2 सेंचुरी और 12 हाफ सेंचुरी है इस बल्लेबाज के नाम। वहीं वनडे में 4 सेंचुरी और 27 हाफ सेंचुरी भी लगाई थी। श्रीकांत ने विशाखापट्टनम में साल 1988 में न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले हाफ सेंचुरी मारी और फिर बतौर ऑफ ब्रेक स्पिनर 5 विकेट भी लिए। किसी भी वनडे में किसी भी भारतीय द्वारा 50 रन मारने के साथ 5 विकेट लेने का यह पहला मौका था। श्रीकांत के दो बेटे अनिरुद्ध और आदित्य भी क्रिकेट खेलते हैं। अनिरुद्ध तमिलनाडु के लिए लगातार घरेलू क्रिकेट खेल रहे थे। साथ ही वो इंडिया अंडर 19 टीम आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद की टीम का हिस्सा रह चुके हैं। श्रीकांत ने क्रिकेट के अलावा एक डांस रियलिटी शो झलक दिखला जा में भी भाग लिया था। साल 2013 के इस शो में श्रीकांत सबसे उम्रदराज प्रतिभागी थे। वैसे श्रीकांत ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। भारत की आजादी के लिए संघर्षरत क्रांतिकारियों में से एक बाबा सोहन सिंह भकना अमेरिका में गठित गदर पार्टी के प्रसिद्ध नेता थे। लाला हरदयाल ने अमेरिका में पैसिफिक कोस्ट हिंदी एसोसिएशन नाम की एक संस्था बनाई थी, जिसका अध्यक्ष सोहन सिंह भकना को बनाया गया था। इसी संस्था के द्वारा गदर नामक समाचार पत्र भी निकाला गया और इसी के नाम पर आगे चलकर संस्था का नाम भी गदर पार्टी रखा गया। आज ही के दिन 1968 में उनका निधन हुआ। जनवरी 1870 में अमृतसर जिले पंजाब की खुतराई खुर्द नामक गांव में संपन्न किसान परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम भाई करम सिंह और मां का नाम रानी कौर था। सोहन सिंह जी को अपने पिता का प्यार अधिक समय तक प्राप्त नहीं हो सका। जब वे मात्र एक वर्ष के थे तभी पिता का देहांत हो गया। उनकी मां रानी कौर ने ही उनका पालन पोषण किया। आरंभ में उन्हें धार्मिक शिक्षा दी गई। ये शिक्षा उन्होंने गांव के ही गुरुद्वारे से प्राप्त की। 11 वर्ष की उम्र में प्राइमरी स्कूल में भर्ती होकर उन्होंने उर्दू पढ़ना आरंभ किया।
जब सोहन सिंह 10 वर्ष के थे तभी उनका विवाह बिशन कौर के साथ हो गया, जो लाहौर के समीप एक जमींदार कुशल सिंह की पुत्री थी। सोहन सिंह जी ने 16 वर्ष की उम्र में अपनी स्कूली शिक्षा पूर्ण की। वे उर्दू और फारसी में दक्ष थे। युवा होने पर सोहन सिंह बुरे लोगों की संगत में पड़ गए। उन्होंने अपनी संपूर्ण पैतृक संपत्ति शराब पीने और अन्य व्यर्थ के कार्यों में गंवा दी। कुछ समय बाद उनका संपर्क बाबा केशव सिंह से हुआ। उनसे मिलने के बाद उन्होंने शराब आदि का त्याग कर दिया। अपनी क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण सोहन सिंह जी को गिरफ्तार कर आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। अंग्रेज सरकार उन्हें पूरे 16 वर्ष तक जेल में रखना चाहती थी, किंतु उनके स्वास्थ्य को गिरता देख सरकार को उन्हें रिहा करना पड़ा। BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।